रोज़ाना ज्ञानवर्धक चीज़ों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आजकल हर जगह, चाहे न्यूज़ चैनल पर, चाहे अखबार पर, हर जगह आप यही पढ़ रहे और सुन रहे होंगे कि कोरोना बहुत ही ज़्यादा डेंजरस है और कोरोना बहुत ही ज़्यादा इन्फेक्शियस है और इसी वजह से आपको हर किसी से एक मीटर की दूरी बनाकर चलनी है। किसी से भी आपको हाथ नहीं मिलाना, गले नहीं मिलना। दोस्तों, यह वायरस बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से फैलता है और इस वायरस से आपके बच्चे, आपके बूढ़े माँ-बाप इसका आसान शिकार बन सकते हैं। दोस्तों, पूरी दुनिया में इस कोरोना के वजह से इकोनॉमी के चिथड़े उड़ चुके हैं, व्यापार मार खा चुका है और आम इंसान की आमदनी भी इससे दिन भर दिन ख़त्म होती जा रही है। हर किसी के चेहरे की खुशियाँ उड़ चुकी हैं और सबको इसी का डर लग रहा है कि यह कोरोना कि यह कोरोना की बीमारी जल्द ही ख़त्म हो, हमें इससे जल्दी से जल्दी निजात मिल सके। लेकिन दोस्तों, यह कोरोना रुकने का नाम अभी तक नहीं ले रहा। कोरोना और इसकी दहशत का ग्राफ दिन भर दिन आसमान छू रहा है। और दोस्तों, इस मनहूस सिचुएशन की मनहूसियत मिटाने के लिए हम यह वीडियो आप सभी देशवासियों के लिए यहाँ पर लेकर आए हैं। हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आखिर यह coronavirus कब तक ख़त्म हो सकता है और जो भारत में 21 दिन का कर्फ्यू लग चुका है, लॉकडाउन हो चुका है, क्या इसके बाद यह वायरस चला जाएगा? क्या इसके बाद यह वायरस ख़त्म हो जाएगा? तो दोस्तों, ये सब जानने के लिए आप इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक ज़रूर देखें। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आपको मैं बता दूं कि आप इस बात को यकीन मानिए कि कोरोना दुनिया का अंत अभी नहीं है और ना ही ये इतना ज़्यादा डरावना है जितना मीडिया द्वारा इसे बताया जा रहा है। दोस्तों, इसीलिए आपको इससे डरने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपको इससे सावधानी ज़रूर बरतनी है। आपको सावधान और सतर्क अवश्य रहना ही है अपने बचाव के लिए, अपने परिवार के बचाव के लिए, लेकिन डरना नहीं है, क्योंकि जितना आप डरेंगे उसका असर आपके इम्यून सिस्टम पर पड़ेगा। और कोरोना, जैसा कि आप जानते ही होंगे, सबसे पहले उसी इंसान को होता है जिसका इम्यून सिस्टम वीक होता है। इसलिए दोस्तों, चिंता आप बिल्कुल भी ना करें। इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी बातें बताने जा रहे हैं जिससे आपका कॉन्फिडेंस वापस आ जाएगा। आपको इस वायरस से अब डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, आपको मैं बता दूं कि चीन जैसे देश में coronavirus से अस्सी हज़ार लोग पीड़ित थे, बीमार थे, लेकिन अब आपको जानकर हैरानी होगी कि उन अस्सी हज़ार लोगों में से सत्तर प्रतिशत लोगों की रिकवरी हो चुकी है, यानी कि वे ठीक हो चुके हैं, बिल्कुल स्वस्थ हो चुके हैं। दोस्तों, मतलब ये समझ लीजिए कि सत्तर प्रतिशत लोग चीन में ठीक होकर, इस वायरस से ठीक होकर अपने घर जा चुके हैं और यह एक सबसे बड़ी पॉजिटिव खबर है। दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि यह महामारी चीन के वुहान शहर से निकली है और चीन धीरे-धीरे इस महामारी पर काबू पा रहा है। वहाँ के पार्क्स, वहाँ के होटल्स, वहाँ के स्कूल्स जो अभी तक बंद थे, वहाँ से धीरे-धीरे प्रतिबंध हटाया जा रहा है और वहाँ पर लोगों की गाड़ी वापस पटरी पर आ रही है। दोस्तों, इतना ही नहीं, आपको बता दें कि वहाँ पर जो नए मामले अब आ रहे हैं उनकी संख्या में ज़बरदस्त गिरावट है। जो संख्या पहले हज़ारों में प्रतिदिन आती थी, अब वह संख्या घटकर गिरकर एक से दस के बीच में ही आती है। दोस्तों, सोचकर देखिए कि जहां से महामारी निकली थी, अब उस जगह पर इसका कंट्रोल हो चुका है, कंट्रोल पा लिया है। यही नहीं, वहां पर जीवन अब पहले की तरह वापस लौट चुका है। वहां पर ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज वापस से अब लौट चुकी हैं। वहां पर जो भी टूरिस्ट स्पॉट्स थे वह भी अब खुल चुके हैं। लोगों के यातायात के माध्यम भी धीरे-धीरे वहां पर खुल रहे हैं। तो दोस्तों, चीन में महामारी से अब बहुत हद तक काबू पा लिया है। दोस्तों, अगली अच्छी खबर यह है कि जैसे कि आप जानते ही हैं कि यह बीमारी, ऐसा कहा जाता है कि इसमें बच्चे और बूढ़ों पर सबसे ज़्यादा खतरनाक असर होता है और इस बीमारी से बच्चों और बूढ़ों का बच पाना मुश्किल होता है। लेकिन दोस्तों, अगर आपको हम एक पॉजिटिव खबर सुनाएं तो आपको हम बता दें कि चीन में एक 103 वर्ष की महिला इस वायरस से बिल्कुल स्वस्थ, बिल्कुल ठीक हो चुकी है और वह भी केवल सात दिन के इलाज के बाद। तो डरने की बिल्कुल भी बात नहीं है, क्योंकि ऐसे भी केसेस हैं जिसमें बुजुर्ग इस बीमारी से निजात, इस बीमारी से निजात पा रहे हैं।
दोस्तों, अगली अच्छी खबर यह आ रही है कि कि दुनिया भर के वैज्ञानिकों ने इस इस वायरस का टीका बनाना शुरू कर दिया है। जी हाँ, वैज्ञानिकों ने यह पता लगा लिया है कि इस बीमारी का टीका बनाने के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत है और इसका प्रोसेस क्या होना चाहिए। तो 50% काम जो है इसका टीका बनाने में वह पूरा हो चुका है और जो बाकी का 50% काम है वह भी जल्द ही पूरा हो जाएगा। दोस्तों, अब चलिए बात करते हैं कि आखिर ये कोरोना कब तक ख़त्म होगा और क्या 21 दिनों का जो भारत में लॉकडाउन हुआ है क्या वह सफल साबित होगा और क्या इसके बाद सब कुछ सामान्य हो जाएगा। तो आपको बताना चाहेंगे कि जी हाँ, काफ़ी हद तक इसका असर इस बीमारी पर पड़ेगा। यह बीमारी, इस बीमारी में काफ़ी हद तक राहत आएगी और अगर लोगों ने इसका सही से पालन कर लिया तो जो per day positive corona cases की जो दर है उसमें भारी गिरावट आ सकती है और यह भी हो सकता है कि एक भी केस ना आए। लेकिन दोस्तों, यह सब हमारे ऊपर ही डिपेंड करता है कि हम कि हम इस लॉकडाउन की सिचुएशन को कितना हद तक लागू कर पाते हैं। सब कुछ अब हमारे ऊपर ही डिपेंड करता है। दोस्तों, जितना ज़्यादा हो सके आप इस दौरान अपने घर पर ही रहिए और 21 दिन के लॉकडाउन का आप पालन करिए। दोस्तों, अंत में हम सब साथ मिलकर ही इस वायरस को रोक सकते हैं। दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि आप कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय माता दी अवश्य लिख दें और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। साथ ही इस वीडियो को अपने व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर कर दें।